अब हम आ गए हैं day four पे। तो अभी अभी मैं सो के उठा हूँ। आज से हमारी एक्सरसाइज हो गई है बंद, अब हमें जिम नहीं जाना है एक्सरसाइज के लिए। तो अभी दीपेश भाई ने बोला है कि घर पे आप हज़ार क्रंचेस मारोगे मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक। तो रात को बहुत ज़्यादा लेट हो गया था, तीन बजे सोया था, तो अभी सो के उठा हूँ। और अभी अब मैं मारूंगा हज़ार क्रंचेस। और उसके बाद आज से हमारा नमक बिल्कुल छूट गया है, नमक हो गया है हमारी डाइट से ज़ीरो। तो आज सिर्फ और सिर्फ हमें लेने हैं कार्ब्स, और कार्ब्स में भी लेने हैं आलू और आपका वाइट राइस और राइस केक, और उसके अलावा सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन। तो आज की डाइट यही है हमारी। और अभी हज़ार क्रंचेस लेने हैं मुझे, और उसके बाद शॉपिंग के लिए भी जाना है। जो मैन फिजिक मैं खेल रहा हूँ उसमें शॉर्ट्स वगैरह जो उसके लिए लेनी है, उसके लिए आज जाना था हमें। और थोड़ा सा ग्रूमिंग भी करानी थी because बहुत बुरा हाल हो गया है ना, शेव सेट कराई है, बाल भी बड़े हो गए हैं, और कई बार तो ऐसा होता है उठे सीधा मुँह धोया और चले गए जिम। तो बहुत ही टफ फेज़ होता है, किसी और चीज़ के लिए टाइम नहीं मिलता, दिमाग में बिल्कुल भी कोई और चीज़ नहीं आती है। मैं अभी पहले अपनी बॉडी कंडीशन चेक करूंगा, दीपेश भाई को भेजूंगा और उसके बाद लूँगा मैं हज़ार क्रंचेस। तो गाइस अभी तो हो गए बिल्कुल डिप्लीट, बिल्कुल फ्लैट दिख रही है बॉडी, क्योंकि आज से कार्ब लोडिंग शुरू है। अभी बॉडी बिल्कुल फ्लैट है, एब्स की विजिबिलिटी है, बट बहुत ज़्यादा फ्लैट हो गई है बॉडी। तो आपसे आज से कार्ब्स लोडिंग है, तो देखते हैं अब बॉडी क्या रिएक्ट करती है। तो गाइस अब मुझे लेने हैं हज़ार क्रंचेस। तो मैंने जगह सेलेक्ट की है सोफे का ये वाला पार्ट, क्योंकि पैर रखने में आसानी रहेगी, और नीचे कारपेट बिछा दिया है। साथ में मैंने ले लिया है एक नोटबुक और एक पेन। तो इसमें मैं लिखता रहूँगा क्योंकि थाउजेंड बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, बीच में भूल जाऊँगा तो कन्फ्यूज़न ना क्रिएट हो जाए। तो दीपेश भाई ने अगर थाउजेंड बोले हैं तो थाउजेंड ही लेने हैं, अभी कोई गलती की या चीट की कोई गुंजाइश नहीं है। तो अब शुरू करते हैं थाउजेंड क्रंचेस। तो ये है मेरी पहली मील, जिसमें है एक सौ साठ ग्राम पोटैटो और एक स्कूप प्रोटीन। तो अभी मैं प्रोटीन इसमें मैं सूखा ही ले रहा हूँ, क्योंकि आज पानी भी कम लेना है, सिर्फ दो लीटर पानी लेना है। तो हर मेरी मील में पाँच मील हैं, जिसकी हर मील में मेरे पास एक स्कूप प्रोटीन है। तो पानी बाद के लिए बचाए रखने के लिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो अभी मैं प्रोटीन सूखा ही ले रहा हूँ पोटैटो के साथ, क्योंकि अभी और कोई सोर्स है नहीं लीन सोर्स ऑफ प्रोटीन, क्योंकि मैं प्योर वेज हूँ, तो फिश और नॉन वेज वगैरह मैं ले नहीं सकता हूँ। तो इस वजह से अभी प्रोटीन स्कूप ही रखा है हर मील में। तो ये मेरी पहली मील है।
तो कार्ब लोडिंग शुरू हो गई है। तो फ्रेंड्स लुक हो गई है बिल्कुल चेंज। अभी आपने घर पे देखा था, ग्रूमिंग के लिए बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा था क्योंकि peak week चल रहा था, एक्सरसाइज वगैरह बहुत ज़्यादा थी। आज से हमारी एक्सरसाइजेज बंद हैं, बॉडी रेस्ट मोड पे चली गई है और डाइट वगैरह कार्ब्स वगैरह बढ़ गए हैं, नमक बिल्कुल छूट गया है, ज़ीरो हो गया है। तो अभी लुक बिल्कुल चेंज हो गई है, खुद को भी देख के काफ़ी पॉजिटिव लग रहा है, अच्छा लग रहा है। और अब हम जाएंगे शॉपिंग के लिए, शॉर्ट्स वगैरह लेनी है कंपटीशन के लिए। और उससे पहले मैं सोच रहा हूँ घर जाके एक मील ले लेता हूँ। तो अब जो मेरी मील है वो है हाफ एवोकाडो प्लस चार राइस केक विदाउट सॉल्ट। ये अनसॉल्टेड राइस केक है और इनके साथ है हाफ एवोकाडो। हम जा रहे हैं साकेत सिलेक्ट सिटी वॉक, क्योंकि वहाँ पे किसी ने बताया कि वहाँ मोस्ट प्रॉब्ली चांसेस हैं कि मिल जाएंगे। तो सिलेक्ट सिटी वॉक जा रहे हैं, वहाँ नहीं मिला तो फिर जाएंगे गुड़गांव और एम्बियंस पर वहीं मिल जाए तो बेटर है यार। बहुत ज़्यादा थक गए,
आज जैसे तैसे करके लेना ही है।
बहुत ज़्यादा थक गए हैं, बहुत ज़्यादा टायर्ड फील कर रहे हैं। जो तीन दिन वो जो हमारे peak week के फर्स्ट थ्री डेज थे, जो हमने दोनों टाइम वर्कआउट किया था तोड़ के, अब बॉडी पता चल रही है पेन कर रही है बहुत ज़्यादा। पिछले पूरे हफ्ते से, कल रात मैंने दस घंटे की नींद ली है, उससे पहले तो बहुत कम ही नींद होती थी। नहीं भाई आपने कितनी नींद ली कल?
हाँ कल अच्छी नींद ली, आज मैं भी बारह बजे कुछ
हाँ, तो वही मतलब नौ दस घंटे की नींद कल हमने ली है, तो थोड़ा सा उससे थोड़ा सा बेटर फील कर रहे हैं। पर जैसे जैसे नमक अभी छूटा हुआ है, कार्ब्स तो लोड कर रहे हैं, आ, बाकी और कुछ है नहीं डाइट में, तो उसकी वजह से थोड़ा सा अभी बहुत ज़्यादा ही थकावट फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा टायर्ड फील कर रहे हैं। चलो एनीवेज अभी निकल गए हैं, देते हैं देखते हैं शॉर्ट्स कैसे मिलते हैं हमें, किस कलर के हम लेते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। आज हो रही है बारिश, मौसम ने ली है करवट और बहुत ही ज़बरदस्त मौसम हो गया है। मौसम को देख के गाइस दिल खुश हो गया। अगर वैसे नॉर्मल डेज में होते तो फिर कुछ अलग ही। निकेश भाई नॉर्मल डेज में बारिश होती तो क्या कर रहे होते? <laughs>
नॉर्मल डेज बारिश हो रही थी तो अभी तो अभी या तो पकौड़े चल रहे होते हैं या चाय चल रही है। चाय अभी चल रही होती, चाय चाय और पकौड़े, चाय अदरक वाली चाय, और या तो चाय उसकी चाय ले लो।
चाय भाई, चाय तो वाकई में यार मतलब
चाय उसकी चाय में आप अलग अलग जो फ्लेवर्स डलते हैं, अदरक, सिनेमन सब डलता है, अमेजिंग।
बिल्कुल बिल्कुल।
और एक बन मस्का, ओहो।
ओए होए, इस टाइम तो गाइस मतलब चाय चाय का नाम सुनते ही ना मतलब मौसम ने तो बिल्कुल कहर कर रखा है, बारिश ही बारिश, और बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि बहुत टाइम बाद ऐसे निकले हैं, वरना तो जिम जाना घर जाना बस यही काम रह गया था हमारा। बाकी बहुत अच्छा मौसम।
लेकिन एथलीट्स के लिए ये सारा ये क्लाइमेट भी it's not that good, क्योंकि यहाँ पे आप बीमार पड़ने के चांसेस हैं।
हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो अपने आप को जितना आप इस टाइम पे peak week के टाइम पे जितना आप अपने आप को संभाल के रख सकते हो, because just like someone said you are a raw egg, अंडा हो अंडा, कभी भी अगर हल्का सा भी लगे तो टूट जाओगे, तो वैसे है।
<laughs> टूट जाओगे क्यों क्योंकि इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है इस टाइम पे, और क्योंकि काफ़ी टाइम से लो कार्ब और जीरो कार्ब की डाइट चल रही होती है, तो बहुत संभल के रहना होता है, मौसम चेंज होता है तो। तो गाइस पहुंच चुके हैं सिलेक्ट सिटी वॉक साकेत।
डेंडलियन टी, ये बेसिकली होती है एक नेचुरल डायरेटिक। तो ये बेसिकली हम जो भी अभी मील ले रहे हैं तो हर मील के बाद हमें एक ये डेंडलियन टी लेनी होती है ताकि जो भी हम खाएं तो वाटर रिटेंशन ना हो बॉडी में। ये नेचुरल डायरेटिक है एक। और पानी कम होने की वजह से बहुत कम कम पानी में हम ले रहे हैं, सिर्फ डिप करके गर्म करके पानी को। देखिए भाई मील हो गई अपनी, अब चलते हैं शॉर्ट्स के लिए और यहाँ मिल जानी चाहिए, तो देखते हैं क्या होता है।
डन।
आ गए हैं सिलेक्ट सिटी वॉक। हम लोग जा रहे हैं डी कैथेलोन सिलेक्ट सिटी साकेत वाले में, और देखते हैं यहाँ पे मिलता है या नहीं मिलता है। स्विमिंग वाले उसमें जाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ भी देख लिया, एक दो समझ में आए, बट थोड़ा सा कलर का इशू है। पेज भाई कह रहे हैं थोड़ा सा ऐसा कलर लो जो थोड़ा सा अट्रैक्टिव हो, ब्राइट कलर हो। बात बनी नहीं। अभी अपन लोग जा रहे हैं वसंत कुंज, और जिस तरह की हमारी हालत है, हालत चलने की भी नहीं है, बट इधर से उधर भागना पड़ रहा है। तो चलते हैं वसंत कुंज, वहाँ देखते हैं मिलता है या नहीं मिलता। तो आज भी बज गए हैं रात के दस और फाइनली हमने ले लिया है शॉर्ट्स। और कुछ समझ नहीं आ रहा तो हमने तीन तीन शॉर्ट्स उठा दिए कि जो भी रहेगा फाइनली उसको रख लेंगे। तो ले लिए हैं और घर जा रहे हैं। एक मील रहती है लास्ट, घर जाके लेनी है। और काफ़ी थक गए हैं, आराम तो मिल ही नहीं पाया, पोजिंग की प्रैक्टिस भी नहीं कर पाए। गाइस घर आ गया हूँ, काफ़ी लेट हो गए हैं, साढ़े दस बज गए हैं। और अभी मेरी एक लास्ट मील बची है, वो लूँगा। तो मैं भी आपको दिखाता हूँ कि मैं जो शॉर्ट्स लाया हूँ, एक्चुअली कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो हम तीन शॉर्ट्स हमने उठा लिए कि वहीं पे देख लेंगे जिसको भी जो भी ज़्यादा ठीक लगेगा, या उनके जो टर्म्स एंड कंडीशंस है, लाइक नीज़ के नीज़ तक आना चाहिए जो शॉर्ट्स है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए, कॉटन का नहीं होना चाहिए। तो कुछ गाइडलाइंस उन्होंने बताई थी मेंस फिजिक के लिए बेसिकली, वो हम ले आए हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये है बैग, इसमें एक तो ये शॉर्ट्स है इस तरीके का, सेकंड जो हम लाए हैं वो कुछ इस तरीके का है, ये मुझे ज़्यादा पसंद आया। और एक थर्ड वन है वो है ये। तो इसका भी प्रिंट तो अच्छा लग रहा था, बट स्टेज की लाइटिंग वगैरह के हिसाब से और चीज़ों के हिसाब से देखते हैं कौन सा ज़्यादा सूट करता है, तो उसके हिसाब से सिलेक्ट करेंगे। और ये है मेरी लास्ट मील, पचहत्तर ग्राम रो पोहा, सिर्फ इसको थोड़ा सा गर्म किया है, मीन्स इसको थोड़ा सा रोस्ट किया है। और यही पैंतालीस ग्राम्स दोबारा से प्रोटीन, और एक ये है बादाम रोगन ऑयल है, तो एक चम्मच ये लेना है अभी। तो ये मेरी लास्ट मील है जो मैं ले रहा हूँ।
Life is a party and we are gonna rock. Action की है बारी अब करना नहीं talk. पलटे ऐसी बातें सब हो जाएंगे shock. No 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 come come.